Assalam-o-Alaikum, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बना रही हूँ mango falooda. इसके लिए मैंने तीन mango लिए हैं, दो को मैंने क्यूब्स में कट किया है और एक का मैं पल्प लेकर mango मिल्क बनाऊँगी और जेली बना के रखी है। बाकी फ्रूट्स कट कर लें और नट्स कट करके रखे हैं। तो यहाँ पर ये एक mango का पल्प है और इसमें मैं एक कप यानी टू फिफ्टी एम एल दूध डालूँगी, फुल फैट ठंडा दूध। और ये है कंडेंस्ड मिल्क, ये आपने आधा कप भर के डालना है क्योंकि ये स्वीट ही रहेगा, क्योंकि falooda वगैरह और ये जो सब्ज़ा सीड्स होते हैं ये काफ़ी सूखे सूखे होते हैं, ड्राई होते हैं। तो यहाँ पे आधा कप कंडेंस मिल्क लेकर इन तीनों चीज़ों को मिलाकर पीस कर इसका बना लेंगे लिक्विड। ये शेक बन गया एक तरह से mango का। अब इसकी असेंबलिंग करेंगे। तो सब्ज़ा सीड्स मैंने पहले ही सोक करके रखे थे, falooda sev ये घर के बने हुए हैं, इसको इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैंने अपलोड की हुई है, इसका लिंक मैं डाल देती हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये जेली mango जेली है जो कि मैंने बना के रखी थी, या आपने एक दिन पहले बना के रखनी पड़ेगी क्योंकि इसको सेट होने में टाइम लगता है। mango कट करके रखे हैं और ये है tutti fuity, ये भी घर की बनी हुई है, इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अब इसकी असेंबलिंग की तैयारी करेंगे। तो कप लेंगे और इस ग्लास को अब क्या करना है, इसकी जो एजेस हैं उसको इस पर रोज़ सिरप या रूह अफ़ज़ा इस तरह से लगाएंगे ताकि वो फ्लोट होता हुआ नीचे तक चला जाए, उससे बहुत अच्छा लुक आएगा। तो ये करने के बाद अब इसमें mango डालेंगे। ऐसा कोई इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि इतना ही डालना है। तो मैं यहाँ पे मैं दो से ढाई टेबल स्पून mango डालूँगी और एक से डेढ़ टेबल स्पून मैंने mango जेली डाली। कुछ कटे हुए बादाम पिस्ते डालेंगे, जो भी अवेलेबल हों वो डाल लें, बारीक कटे हुए, और रोस्टेड होंगे तो ज़्यादा अच्छा फ्लेवर देते हैं, तो मैंने रोस्ट किए हुए हैं। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी सब्ज़ा सीड्स या तुख्म मलंगा बोलते हैं, बेसिल सीड्स जो कि सोक करके रखे थे, ये डालेंगे एक टेबल स्पून भर के। और ये है falooda sev, ये घर के बने हुए हैं, ये डालेंगे, ये भी एक से डेढ़ टेबल स्पून इसमें डालेंगे। और इसके बाद अब इसमें mango के पीसेस डालेंगे, या फिर कलर अच्छा देने के लिए इसमें कुछ ग्रेप्स के भी डाल दें तो क्या काफ़ी क्या होता है कॉन्ट्रास्ट हो जाता है, तो अच्छा लुक आता है। तो मैंने थोड़ा सा बस ग्रेप्स इसलिए डाले ताकि वो कॉन्ट्रास्ट हो जाए थोड़ा। और थोड़े से mango क्यूब्स डाले। mango क्यूब्स डालने के बाद इसमें जो mango शेक बना के रखा है, mango मिल्क, वो पोर करेंगे। और इसे पोर करने के बाद चम्मच से थोड़ा सा इसको हिलाएंगे ताकि नीचे तक mango जा सके, क्योंकि वो क्या होता है कि ठंडे ठंडे सारे सामान हैं वो ऊपर ही स्टे स्टे कर जाता है। तो थोड़ा सा उसको चम्मच से एक बार स्टर कर लें ताकि नीचे तक mango जाए। या फिर ये भी कर सकते हैं कि जब mango और जेली की फ़र्स्ट लेयर डाली उसके बाद mango मिल्क थोड़ा डालें तो वो नीचे चला जाएगा, फिर थोड़ी लेयर डालें, फिर थोड़ा mango मिल्क डालें, तो ये पूरा हर लेयर पे mango मिल्क इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ऐसे भी कर सकते हैं। तो मैंने सेकंड वाले ग्लास में मैंने ऐसे ही किया, mango और जेली डालने के बाद mango मिल्क पोर किया, उसके बाद फिर मैंने ये सब्ज़ा सीड्स डाले, नट्स डाले, falooda डाले, फिर mango मिल्क पोर किया, फिर थोड़े से फ्रूट्स डाले, फिर mango मिल्क पोर किया। तो ये इस तरह से ये हो गया और ये होने के बाद थोड़ा नीचे भी चला गया था तो इसमें स्पेस बन गई। अब इसमें डालेंगे आइसक्रीम के एक या दो स्कूप्स और अब इसे टॉप अप करेंगे mango आइसक्रीम से। ये mango आइसक्रीम मैंने घर पे बनाई हुई है, इसकी रेसिपी मैं जल्दी अपलोड करूँगी इंशाल्लाह। तो इसके एक से दो स्कूप इसके ऊपर डालेंगे और इसके बाद अब इसे रोज़ सिरप या रूह अफ़ज़ा से डेकोरेट करेंगे। और ये डाल लेने के बाद इसमें चॉप नट्स डालेंगे, कुछ कटा mango डालेंगे, tutti fuity जो कि नहीं डाली थी वो अगर आप बीच में भी डालना चाहें, मतलब जब आप असेंबलिंग कर रहे हैं तब भी डाल सकते हैं। तो मैं ऊपर डाल रही हूँ tutti fuity और इसको पुदीने के पत्ते से अच्छा डेकोरेट करेंगे और इसे सर्व करेंगे ठंडा ठंडा। तो mango falooda बनकर तैयार है अल्हम्दुलिल्लाह।
अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। And please do subscribe my channel. Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।